नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ वर्ष 2021 का राशिफल वृषभ लगन व मेष राशि के जातकों के लिए। अगर आपका कॉम्बिनेशन वृषभ लगन व मेष राशि का है तो आप इस वीडियो को देखकर लाभ उठा सकते हैं। वृषभ लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जो लगन कुंडली है उसमें पहले भाव में दो नंबर की राशि लिखी हुई है, इसका अर्थ है आपका वृषभ लगन है। और चंद्रमा जो है आपके द्वादश भाव में बैठा है एक नंबर में, इसका अर्थ है आपकी मेष राशि है। वृषभ लगन और मेष राशि के कॉम्बिनेशन के जातकों के लिए वर्ष 2021 कैसा जाएगा, इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे। मैं आपको जो ये वृषभ लगन और मेष राशि से राशिफल बता रही हूँ वो चार ग्रहों पर आधारित है: देवगुरु बृहस्पति, शनि महाराज, राहु और केतु। वृषभ लगन से देखें तो वर्ष के आरंभ में शनि महाराज भाग्येश होकर भाग्य भाव में बैठे हैं अपनी मकर राशि में और उनके संग देवगुरु बृहस्पति की भी युति है। 6 अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश करके आपके दशम भाव में आ जाएंगे और जहां से उनकी दृष्टि आपके धन भाव पर होगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच। और यहाँ पर गुरु रहेंगे 6 अप्रैल से लेकर 14 सितंबर तक और 14 सितंबर के बाद गुरु फिर मकर राशि में लौटेंगे और आपके भाग्य भाव में शनि महाराज के साथ नीचभंग राजयोग बनाएंगे। और उसके बाद जो है देवगुरु बृहस्पति 19 नवंबर के बाद कुंभ राशि में वापस लौटेंगे और वर्ष के अंत तक जो है कुंभ राशि में रहेंगे। पूरे वर्ष भर राहु आपके लगन में रहेंगे और केतु आपके सप्तम भाव में रहेंगे, यानी आपका लगन और सप्तम भाव राहु केतु के अक्ष में रहेगा, जो कि दाम्पत्य जीवन के लिए शुभ संकेत नहीं है। मेष राशि से बात करें तो वर्ष का जब आरंभ होगा तो शनि महाराज दशम भाव में होंगे मकर राशि में और उनके संग देवगुरु बृहस्पति की भी युति होगी। आपके दशम भाव में नीचभंग राजयोग बन रहा है। 6 अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति आपके एकादश में चले जाएंगे कुंभ राशि में और वहां चौदह चौदह सितंबर तक रहेंगे और 14 सितंबर के बाद वो फिर लौटेंगे, यहाँ पर मकर राशि में रहेंगे और उसके बाद फिर वर्ष के अंत में वो कुंभ राशि में वर्ष के अंत तक रहेंगे। राहु आपके धन भाव पर रहेंगे और केतु आपके अष्टम में रहेंगे। तो ये बड़े बड़े ग्रहों का गोचर है वृषभ लगन और मेष राशि के लिए। वृषभ लगन और मेष राशि के लिए वर्ष 2021 कैसा जाएगा, आप जैसे देख रहे हैं मैंने लिखा है 70% तक बढ़िया जाएगा। 70% तक बढ़िया मैंने इसलिए लिखा है कि एक तो शनि महाराज भाग्य भाव में यहाँ स्वराशि के बैठे हैं वृषभ लगन के हिसाब से, और मेष राशि के हिसाब से शनि महाराज दशम भाव में स्वराशि के बैठे हैं। यानी अगर भाग्येश भी स्वराशि का हो और दशमेश भी स्वराशि का हो और गोचर में, तो बहुत शुभ संकेत है। साथ ही वर्ष के आरंभ में तो देवगुरु बृहस्पति भाग्य भाव में रहेंगे जहाँ का वो बहुत शुभ फल देते हैं, और उसके बाद देवगुरु बृहस्पति लाभ भाव में आ जाएंगे जहाँ का वो बहुत शुभ फल देते हैं। तो वर्ष भर आपको गुरु की शुभता मिलेगी, चाहे गुरु मकर में रहें या कुंभ में रहें। तो ये वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा जाने वाला है अगर आपका वृषभ लगन और मेष राशि का कॉम्बिनेशन है। सबसे पहले बात करते हैं कैरियर की, कि वर्ष में कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएं हमें कब मिल सकती हैं, कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएं कब हो सकती हैं, कब हमें जॉब मिल सकती है, कब हमारा प्रमोशन हो सकता है। तो वो शुभ समय होगा हमारे लिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर।
ये समय ऐसा है जब हमारी जॉब लग सकती है, हमारी प्रमोशन हो सकती है, हम जॉब बदल सकते हैं। साथ ही व्यापार में इस समय आप कोई नया निवेश करके लाभ उठा सकते हैं, व्यापार में कोई पार्टनरशिप करनी हो, इस तरह का कोई भी काम करना हो तो वो हम करके लाभ उठा सकते हैं। तो ये हमारे लिए। और कैरियर के हिसाब से सावधानी रखने का समय है मई, जून, दिसंबर। मई, जून, दिसंबर में थोड़ी सी कैरियर को लेकर सावधानी रखें। इस समय हो सके तो जॉब वगैरह बदलने का डिसीजन ना लें और साथ ही व्यापार में कोई बड़ा निवेश करने से बचें। आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी? फाइनेंशियल पोजीशन मेरे हिसाब से आपकी बढ़िया रहनी है, क्योंकि ऐसी पोजीशन है कि वृषभ लगन के एक तो देखिए कि जब वृषभ लगन में गुरु की दृष्टि आपके धन भाव पर हो रही है, यहाँ गुरु एकादश में है और यहाँ भी गुरु की दृष्टि धन भाव पर है, यानी दोनों ही कुंडली से वृषभ लगन से और मेष राशि से गुरु धन भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं। गुरु जो है धन के कारक ग्रह होते हैं और वो एकादश भाव में भी जा रहे हैं, तो वर्ष भर आपकी फाइनेंशियल पोजीशन इंप्रूव होगी और आपको कहीं से पैसा आने की उम्मीद थी वर्ष 2021 में तो वो भी आ सकता है, क्योंकि भाग्य भाव में गुरु और शनि नीच भंग राजयोग बना रहे हैं तो भाग्य का आपको पूरा साथ मिलेगा। आप अगर मेहनत अच्छी करते हैं तो आपके लिए वर्ष, ये वर्ष काफ़ी अच्छा रिजल्ट देने वाला है। अगर आप चाहते हैं वर्ष 2021 में आपके संतान हो तो आप संतान प्लान कर सकते हैं। गुरु की दृष्टि पंचम भाव पर है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और यहाँ से भी गुरु की दृष्टि पंचम भाव पर होगी, तो वर्ष भर आपके पास समय है संतान प्लान करने के लिए और आपको संतान से जुड़ी कुछ खुशखबरी भी इस वर्ष में मिल सकती है। जो विवाह योग्य युवक व युवती हैं उनका विवाह होने का समय आ गया, क्योंकि मेष राशि से शनि की दृष्टि सप्तम भाव पर होगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, और साथ ही गुरु की दृष्टि भी सप्तम भाव पर होगी, तो आपका विवाह का समय आ गया है। आपका, आप विवाह योग्य हैं तो वर्ष 2021 में आपका विवाह हो सकता है। विद्यार्थी वर्ग के लिए बात करें कि उनके लिए समय कौन सा बढ़िया है, तो उनके लिए समय जो है अप्रैल के बाद का समय ज़्यादा अच्छा है। अप्रैल के बाद उनके लिए पढ़ाई में उनके लिए रास्ते और बढ़िया खुलेंगे। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा तनाव रहने की संभावना है, क्योंकि लगन जो है राहु केतु के अक्ष में है, तो दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी में किसी प्रकार का तनाव या गलतफहमी हो सकती है। इस वर्ष केतु आपके अष्टम में रहेगा, तो मेरी राय ये है कि इस वर्ष आप किसी को पैसा बिल्कुल उधार ना दें। अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया तो वो पैसा आपका डूब सकता है। साथ ही इस वर्ष जो है राहु आपके सेकंड दूसरे धन भाव पर है। कुटुंब के भाव में जब राहु होता है तो कई बार जॉब वगैरह के लिए अपने कुटुंब को छुड़वा भी देता है, तो आपका जो है जॉब वगैरह के लिए स्थान परिवर्तन का योग बनता है कि आपको कहीं जॉब मिले तो आपको जगह छोड़नी पड़े। साथ ही वर्ष में अपनी हेल्थ का ध्यान रखिएगा, विशेषकर जनवरी फरवरी मार्च के समय। साथ ही लगन और सप्तम भाव राहु केतु के अक्ष में है। अगर आप इस वर्ष कोई पार्टनरशिप करते हैं तो पार्टनरशिप में पूरी सावधानी रखें। पार्टनरशिप में किसी प्रकार का विवाद होने की या गलतफहमी आने की संभावना बनती है। इस प्रकार आप दो तीन चीज़ों का ध्यान रखें, दाम्पत्य जीवन का, हेल्थ का, पार्टनरशिप का, तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। धन के हिसाब से बहुत अच्छा, कैरियर के हिसाब से बहुत अच्छा। कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएं हो सकती हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। और कैरियर में जो सावधानी रखने का समय है मई, जून, दिसंबर। मई, जून, दिसंबर में जल्दबाजी में किसी प्रकार का कोई डिसीजन न लें, कोई जॉब वगैरह ना बदलें और साथ ही व्यापार में कोई बड़ा निवेश ना करें। तो इसका अर्थ यह है कि अगर आपका वृषभ लगन और मेष राशि का कॉम्बिनेशन है तो वर्ष 2021 आपका बहुत बढ़िया जाएगा। सत्तर परसेंट तक ये बहुत बढ़िया जाएगा और आपकी दशाएं भी अनुकूल हुई तो ये ये परसेंटेज और भी बढ़ सकती है। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था और अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।